हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह का आठ बज के दस मिनट हो रहा है, जिया उठ चुकी है और अभी बस तैयार हो रही है। जीसू को अभी नहीं उठाएंगे, उसका नौ बजे से क्लास है और ये ऑफिस चले गए हैं। तो लंच बन चुका है, यानी कि आप लोग को पता ही कि वो रोटी ही सब्जी लेके जाते हैं, चावल दाल लेके नहीं जाते। तो आज बनाए थे चना और वो जो काली वाली जो चना होती है ना वो बनाए थे और आलू। तो चना और आलू की सब्जी बनाए थे और उनको रोटी बना के दे दिए हैं। और फिर अब बैठे हैं और गर्मा गर्म अब चावल बनाएंगे, वो भी ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे बनाएंगे और फिर बच्चों को दे देंगे। ठंड बहुत ज़्यादा भयंकर वाली ठंड है और आप लोग को पता ना हमारे घर में ना सबको ठंड लग चुकी है। अभी तक फिलहाल सब लोग ठीक है, बस मुझे ना थोड़ा सा सीने में दर्द, मेरी जो खांसी होती है ना वो जल्दी नहीं जाती, बहुत टाइम लगा था, बहुत धीरे धीरे धीरे, लेकिन हाँ अभी अल्लाह ताला करम है सब कोई भी ठीक है। जिसको ठंड लगी है और लेकिन कुछ हो नहीं रहा है उसको, पता नहीं कैसा ठंड लगी, बस ठंड लग रही है, ठंड बस लग रही है और कुछ नहीं। सारा दिन बस वो रजाई में है और बोलता है ना कि आ, मम्मी उनको ठंड लग रही है और आँख ओख पे है तो आँख ओख सेक सेक के तो कुछ तो उसका ठीक कर दिए। और गरम तेल ठंड भर पूरा बच्चों के लिए लहसुन और अजवाइन वाला जो तेल है ना वो जरूर पका के रखिए, बहुत फायदा करता है। और मैं क्या करती हूँ ना, जब जब इन लोग बोलते हैं कि ठंड लग गई है तो हमेशा ठंड कान से लगती है, आंख से लगती है और पैर और के उससे लगती है ना, तो ये वाला जो तेल है ना वो गर्म करके बच्चों को मल दीजिए और हल्का सा गर्म तेल ना कान में डाल दीजिए तो बहुत आराम मिलता है ना। तो बस अभी चलेंगे, आज सोच रहे हैं ना कि अचवानी बनाने के लिए। अचवानी आ, मतलब कि वो जो आ, जब बेबी होता है तो जैसे <laughs> तो औरतों को खिलाया जाता है ना अचवानी, वो हल्दी और ड्राई फ्रूट्स वाला जो, तो आ, ऐसा जरूरी नहीं है कि जिनको बेबी हुआ हो, जिनकी डिलीवरी हुई हो वही खाएंगे, हम लोग भी खा <laughs> सकते हैं बिना डिलीवरी के। तो आ, आज वही बनाएंगे और बच्चों को भी वही देंगे। आ, इसको ना नॉर्मल आप अचवानी की तरह नहीं, आप एक दवा की तरह खाइएगा और बस फायदा करेगा। तो आज बनाएंगे वही और बच्चों को रोज सुबह सोच रहे हैं कि गरम गरम जैसे गरम करके और एक गिलास गरम दूध के साथ चाहे आप ऐसे एक दो चम्मच दे दीजिए, बता रहे हैं ठंड बिल्कुल भी नहीं लगेगी। वैसे तो हम लोग हर साल बनाते हैं और इस साल नहीं बनाए क्योंकि टाइम ही नहीं मिला कि इस बार मैं बनाऊं। तो बस अब जा रहे हैं वही बनाने के लिए। रात में ही ड्राई फ्रूट्स जितना था मेरे पास, यानी कि काजू बादाम और किशमिश, बस यही था, तो वही थोड़ा सा फुला दिए हैं। और अब चलेंगे अचवानी अचवानी बनाएंगे, अजवाइन के साथ बनाएंगे और हल्दी डालेंगे। अजवाइन गर्म होता है, हल्दी भी गर्म होता है, ड्राई फ्रूट्स भी गर्म होता है, तो जब ये सब मिक्स करके ना और गुड़ के साथ बनाएंगे बहुत फायदा करता है।
ये थोड़ा लेट हो गया हमको बनाने में, नहीं तो पहले ही बनाना चाहिए था, तो किसी को भी ठंड नहीं लगती। तो बस चलिए बच्चे अपना तैयार हो जाए और क्लास अटेंड कर लें। टाइम नहीं मिलता है कि मैं बात कर सकूं, और आप लोग कहते हैं कि बात किया करिए बीच बीच में, अच्छा लगता है, मुझे भी अच्छा लगता है। मैं जब बात करने लगती हूँ ना तो एकदम ही बात करने लगती हूँ, तो टाइम नहीं मिलता क्योंकि बच्चे अभी ऑनलाइन क्लास अटेंड करेंगे और अभी अभी से जो बैठेंगे ना तो वो लोग पौने दो बजे तक ऐसे ही सब लोग बैठे रहेंगे, तो फिर बीच में ना बात नहीं हो पाती क्योंकि बच्चे पढ़ रहे हैं, उसी में मैं बोलूँगी तो अच्छा नहीं लगेगा ना। तो बस यही एक रीज़न है। आप कोशिश करेंगे थोड़ा सा नॉर्मल होने दीजिए, मैं <laughs> मैं आप लोग से बात भी करूँगी। तो चलिए फिर चलते हैं किचन में। तो आ गए हैं किचन में बनाने के लिए अचवानी, लेकिन उससे पहले खिड़की खोल देते हैं ताकि थोड़ी ताज़ी ताज़ी हवा <laughs> मिले, ताकि एनर्जी मिले। तो यहाँ पे ये देखिए रात में ही मैं ना ड्राई फ्रूट सारा फुला दी थी, उससे क्या होता है ना इजी से पिसा जाता है। और ये है अजवाइन का पैकेट, और सब कुछ पहले सामान एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं और उसके बाद फिर बनाना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले जार निकाल देते हैं क्योंकि इसी जार में पीसेंगे और आगे देखिएगा कि इस जार का क्या होता <laughs> क्या होता है, ये भी धोखेबाज है, एकदम धोखा ही दे देता है। और सही बता रहे हैं, रोज मसाला वसाला जो हल्का फुल्का रहता है वो तो इंसान सील पे पीस सकता है, लेकिन <laughs> जब ना ज़्यादा मेहनत हो रहा था तो वो भी बोला भैया हमसे नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे हम ना अजवाइन निकाल रहे थे, तो अजवाइन जैसे अब बड़ों के हिसाब से थोड़ा सा अजवाइन जितना होना चाहिए था उतना डाल दिए थे। फिर मुझे याद आया कि बच्चे पता नहीं पसंद करेंगे कि नहीं कर, तो हल्का सा भी ना खाएं तो फिर क्या फ़ायदा, तो इसीलिए अजवाइन थोड़ा सा कम कर दिए। अगर अगर ना आप लोग को नहीं पसंद है तो आप लोग थोड़ा सा और भी कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अजवाइन को ही सिर्फ पीस रही हूँ क्योंकि ड्राई फ्रूट्स के साथ जब पीसिए ना तो वो अजवाइन ठीक से पिसाता नहीं है, इसीलिए पहले ही पीस रहे थे। और ये जार का ब्लेड टूट गया। अब क्या है कि अजवाइन तक नहीं पिसा <laughs> और जार टूट गया। और यहाँ पे ना नीचे में सॉल लगाए थे कल, क्योंकि नीचे से अब बहुत हवा आती है और उससे रूम ठंडा हो जाता है, तो कल ना सॉल भी लगा दिए थे। तो यहाँ पर आ गए हैं, अब सील में पीसेंगे। और कल बहुत अच्छा हुआ कि कल हम सील लेकर आ गए थे, तो बहुत दिन से वहाँ पे पड़ा था ना। तो सबसे पहले इसे अच्छे से धो लेते हैं। और नाली हमारा वहाँ पे है, इसीलिए मुझे सील वहाँ पे <laughs> लेके जाना पड़ा। नल के पास अच्छा रहता है कि गरम-गरम पानी से, लेकिन फ़िलहाल चलिए ठीक है, पूरा आंगन फिर पानी पानी सा हो जाता। और अभी मेरा ना आंगन धोने का मूड नहीं है क्योंकि कल ही शाम को धोए थे इसीलिए। तो बस यहाँ पे अच्छे से सील को धो देते हैं और उसके बाद फिर बैठ जाते हैं पीसने के लिए। बहुत मेहनत लगता है क्योंकि ड्राई फ्रूट्स ना, ये तो बहुत अच्छा हुआ कि फुला दिए थे रात ही में, नहीं तो सोची कि कितना मेहनत लग जाता। तो बस यहाँ पे लेके बैठ गए हैं, सबसे पहले अजवाइन पीस लेते हैं और उसके बाद फिर जितने भी मेवे हैं वो सब पीसेंगे। और धूप में ही बैठ गए थे क्योंकि ठंड बहुत, सबसे ज़्यादा ना हाथ पैर एकदम गल रहा है, जैसे कभी कभी ऐसा लगता है ना सुन्न हो गया हाथ पैर में कुछ जान ही नहीं है इस तरह से। तो ये देखिए, और सील पे ना बहुत अच्छा भी पिसा जाता है, भले थोड़ा सा मेहनत लगता है मुझे ना सील का, चाहे मसाला हो चटनी हो कोई भी चीज़ हो ना बहुत अच्छा लगता है मिक्सर से उसे पीसी ना तो एकदम झाग ही झाग एकदम बढ़िया एकदम <laughs> हो जाता है। तो नहीं, तो बस यहाँ पे देखिए तो अच्छा खासा पीस चुका है सारा, जितना भी था ना सब पीस चुके हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं था लेकिन जितना भी था तो उसको पीस लिए और इसको निकाल लेते हैं। और उसके बाद एकदम बढ़िया से पानी वानी डाल के और एकदम खकार खकार के हम लोग में जैसे आ, हम लोग का नॉर्मल जो लैंग्वेज है <laughs> कि खकार खकार के उसमें से निकाल, और ये होते ना तो बोल देते अरे भी इतना भी मत गिर जाओ है, धो धो चलो हमको भाई मेवा है चाहे मसाला ही है, मैं कुछ भी पीसती ना एकदम बढ़िया से पानी डाल डाल के एक एक बूंद निकालते हैं। ऐसे ही थोड़ी घर चलता है, हम लोग ऐसे ही गिर गिर के नीचे ना पूरा घर चलाते, एक एक रुपया बचाते हैं, है कि नहीं। और अभी तो आप लोग देख रहे हैं, नहीं तो मैं ना सील और अच्छे से धोती <laughs> लेकिन आप लोग देख रहे हैं इसीलिए मैं उतना रख दी। <laughs> तो बस चलिए सील धो के रख चुके हैं और चलते हैं किचन में। और किचन में क्या चलते आ गए। और इसको भुनने में भी ना बहुत टाइम लगता है, लेकिन हाँ आज जैसे हम देखे हम उस हिसाब से बता रहे हैं। अगर हम लोग जब जार में पीसते हैं ना तो उसमें क्या है ना कि सूखा तो पिसाता नहीं है, तो हल्का सा ना पानी उसमें ऐड करना होता है, तो पानी फिर जब भुनिए ना तो बहुत टाइम लगाता है सूखने में। लेकिन आज क्या है ना कि ये ड्राई फ्रूट्स काफ़ी सूखा था, पानी बहुत कम ही यूज़ किए थे, तो बहुत जल्दी भुन गया था, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। तो बस यहाँ पे सबसे पहले सामान इकट्ठा करें, तो कढ़ाई चढ़ा चुके हैं और यहाँ पे मैं ढूंढ रही थी तेज़ पत्ता, तो तेज़ पत्ता और लौंग दो चीज़ से छौंका लगाएंगे। बहुत लोग छोटी इलायची भी डालते हैं और दालचीनी भी यूज़ करते हैं, लेकिन मैं सिर्फ तेज़ पत्ता और लौंग ही डालूंगी। तो यहाँ पे फ्रीज में से ना जो घी निकाले तो बहुत ज़्यादा हार्ड है तो निकलेगा नहीं, तो इसीलिए सबसे पहले घी को पिघला लेते हैं और उसके बाद फिर अचवानी बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए तो घी एकदम अच्छे से पिघल रहा है और पिघल जाएगा उसके बाद फिर डालेंगे। तो ये देखिए, और ना ये घी अब ख़त्म भी होने वाला है। आप लोग देखे थे ना उस समय हम कितना सारा एकदम घी निकाले थे, तो एक महीना अभी होने वाला है, एक, एक महीना के बीस दिन हुआ है, लेकिन है अभी घी। और बीच में बना भी तो गाजर का हलवा बना, हाँ भले उसमें थोड़ा सा पड़ा तो क्या हुआ। तो घी डाल दिए हैं और घी को गर्म होने पे, जब गर्म हो जाएगा तो उसमें लौंग और तेज़पत्ता का छौंका लगाएंगे और हल्दी निकाल दिए हैं। और हल्दी ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि बच्चे हैं इसीलिए, तो दो चम्मच बहुत ज़्यादा है, हल्दी गरम करता है ना, और ज़्यादा मेवा वेवा भी ज़्यादा नहीं था और उसमें अजवाइन भी था इसीलिए।
तो बस यहाँ पे देखिए तो तेज़पत्ता का छौंका लगा दिए हैं और जब ना उसमें से साउंड आने लगा चटक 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 तो <laughs> तब समझ जाइएगा कि आपका एकदम तैयार हो गया। इसमें हल्दी डाल दीजिए और जब भी हल्दी डालिए तो आँच ना कम रखिए और फटाफट उसको भुनिए ना, टाइम मत लगाइएगा, नहीं तो हल्दी जल जाएगा। और जैसे ही हल्का सा भुनने के बाद इसमें जो मेवा जो था जो पीसे थे उसको फटाक से डाल दीजिए और अच्छे से उसको भूनते रहिए। तो प्लेट में जो लगा था उसे भी मैं पानी से निकाल दी, उतना क्यों फेंके, एक बादाम होगा उसमें पूरा। तो फिर जितना था धो के इसमें डाल दिए हैं और लगातार इसको चलाते रहना है। अगर हल्का सा भी सावधानी हटी कि दुर्घटना घटी, तुरंत जल जाता है। इसीलिए तो यहाँ पे आप बीच-बीच में ना घी इसमें ऐड कर, करते जाइएगा जितना आपको ज़रूरत समझ में आए आ, उतना, क्योंकि घी डालेंगे तो ही वो ड्राई फ्रूट्स जल्दी से भुना जाता है। और थोड़ा सा ना ये सब चीज़ में घी होना भी चाहिए, ताकत वाली चीज़ है। तो यहाँ पे देखिए तो कलर एकदम चेंज हो चुका है, आपको अपने से ही देखने से समझ में आ जाएगा कि अच्छे से भुन चुका है। और उसके बाद बस लास्ट में इसमें एक भेली गुड़ डाल दे रहे हैं। आ, साइड में एक भेली और तोड़ के रखें, जब ना अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो थोड़ा सा टेस्ट करके देख लेंगे और अगर गुड़ कम लगेगा तो गुड़ थोड़ा सा और ऐड कर लेंगे। बच्चे खाएंगे ना तो थोड़ा सा गुड़ ज़्यादा रहेगा तो अच्छा है, नहीं तो अजवाइन का वो जो टेस्ट है ना तो फिर बच्चे खाना नहीं पसंद करेंगे। तो यहाँ पे देखिए तो एकदम तैयार हो गया है, गैस बंद हो गई। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग को अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।